आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, प्रश्न है प्रकाश संश्लेषण से आप क्या समझते हैं? इसको प्रभावित करने वाले बाह्य कारकों का उल्लेख कीजिए अथवा एक प्रयोग द्वारा प्रदान कीजिए कि प्रकाश संश्लेषण के लिए प्रकाश आवश्यक है। तो दोस्तों, हमें यहाँ पर प्रकाश संश्लेषण के बारे में बताना है सबसे पहले कि प्रकाश संश्लेषण क्या होता है। ठीक है, तो दोस्तों प्रकाश संश्लेषण जो है यह हरे पौधों की पत्तियों में होने वाली वह क्रिया है। ठीक है, हरे पौधों की पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड और जल जो होते हैं, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड और जल की सहायता से सूर्य प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में, ठीक है, सूर्य प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में क्या बनता है, ग्लूकोज का निर्माण होता है और यहाँ पर ऑक्सीजन गैस मुक्त होती है। ठीक, अब हम बात करते हैं प्रकाश संश्लेषण को, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले, ठीक है, प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, ठीक है, बाह्य कारक। तो दोस्तों सबसे पहला है प्रकाश। ठीक है, क्या होता है तो दोस्तों जब क्या होता है प्रकाश अधिक होता है तो प्रकाश संश्लेषण की दर भी क्या होती है, अधिक होती है, परंतु एक सीमा तक। जब अधिक क्या हो जाता है, प्रकाश अधिक हो जाता है तो इससे जो क्लोरोफिल होता है उसका प्रकाशिक अपघटन होने लगता है और प्रकाश संश्लेषण की दर धीमी हो जाती है। दूसरा कारक है तापमान। तो दोस्तों तापमान के भी क्या होता है, यह क्रिया जो है समानुपाती होती है। तापमान बढ़ता है तो प्रकाश संश्लेषण भी बढ़ता है, परंतु एक सीमा तक। इसके बाद तीसरा कारक है जल। तो दोस्तों जब क्या होता है, जल का प्रकाश संश्लेषण पर अप्रत्यक्ष प्रभाव होता है, ठीक है, अप्रत्यक्ष प्रभाव होता है। जब क्या होता है, जब जल की, ठीक है, जल की कमी होती है तो जल की कमी के कारण क्या होता है, रंध्र जो है यह बंद हो जाते हैं और रंध्र बंद होने के कारण गैसीय विनिमय, ठीक है, क्या होता है, प्रभावित होता है, जिसके कारण प्रकाश संश्लेषण की क्रिया भी प्रभावित होती है। हम बात करते हैं प्रकाश संश्लेषण के लिए प्रकाश क्यों आवश्यक होता है या इसके लिए एक प्रयोग।
ठीक है, प्रकाश संश्लेषण के लिए, ठीक है, प्रकाश आवश्यक, ठीक है। तो दोस्तों इसके लिए जो प्रयोग करेंगे उसमें हम क्या करेंगे, गमले का, गमले में क्या लेंगे, एक पौधा लेंगे जो कि गमले में है और उसे हम कहाँ रखेंगे, छांव में, या हम कह सकते हैं कि उसे हम ऐसी जगह पर रखेंगे जहाँ पर प्रकाश न आता हो, ठीक है। और इस पौधे को हम क्या करेंगे, पानी देंगे, ठीक है। तो कुछ दिनों बाद हम देखेंगे कि इस पौधे की जो पत्तियां हैं, ठीक है, वह क्या होने लगेंगी, पीली होने लग जाएगी। वो ऐसा क्यों होगा? तो दोस्तों जो यहाँ पर अंधेरा है, इस अर्थात यहाँ पर क्या हो रहा है, पौधों की पत्तियों को प्रकाश नहीं मिल पा रहा है और प्रकाश नहीं मिलेगा तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होगी और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होगी तो पौधा मुरझाने लगेगा, अर्थात उसकी मृत्यु होने लगेगी, ठीक है। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।